हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। दोस्तों आज मैं मैथ्स पढ़ रहा था एक एप्लीकेशन पे, तो वहाँ पे मुझे एक मैथ्स के नया टॉपिक सीखने को मिला। एक बहुत ही अच्छा पॉइंट मुझे आज सीखने को मिला, मैं वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो देखिए, क्वेश्चन आपसे कई बार ये पूछा जाता है कि यदि अंश और हर में क्रमशः बीस परसेंट या तीस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो नाइन बाई थर्टीन प्राप्त होता है, तो बताइए कि मूल भिन्न क्या था। इंग्लिश में बात करें, if the numerator and the denominator are increased by twenty और thirty percent respectively, the new fraction is nine by thirteen, then what is the original fraction. ठीक है, कहने का मतलब कोई हमारे पास ऐसे संख्या थी जिसमें अंश में हमने बीस परसेंट और हर में तीस परसेंट, यानी कि न्यूमिनेटर में ट्वेंटी परसेंट और डिनोमिनेटर में थर्टी परसेंट बढ़ा दिया, तो जो नई संख्या है वो नई संख्या हमें दी है, तो पुरानी संख्या क्या होगी। तो इसका ट्रिक कैसे है, जैसे कि मान लीजिए बीस परसेंट या तीस परसेंट बढ़ाया गया, तो आपको सिंपल करना क्या है, आपको हंड्रेड बाई हंड्रेड लिख लेना है, ठीक है, और यहाँ पे एक्स लिख लेना है। एक्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, मगर हाँ लिख लेना है, एक यहाँ पे मैथ के हिसाब से गलत ना हो। तो आपने क्या किया, हंड्रेड बाई हंड्रेड लिख लिया, ठीक है। अब अंश में बीस परसेंट यानी कि न्यूमरेटर में बीस परसेंट इंक्रीज किया गया, तो आपने यहाँ पे बीस कर दिया, और हर में तीस परसेंट इंक्रीज किया गया, बढ़ाया गया, तो आपने यहाँ पे तीस कर लिया, ठीक है। और हमारी जो नई वैल्यू प्राप्त हुई वो कितना है, नाइन बाई थर्टीन प्राप्त है, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं इतना is equals to nine by thirteen, ठीक है, नाइन बाई थर्टीन हमने लिख लिया। यहाँ पे एक एक्स लगा देंगे क्योंकि ऐसी संख्या मतलब नॉर्मल एक्स की कोई मतलब नहीं है, मगर फिर बता रहा हूँ क्यों। आपने इसको सॉल्व कर लिया, तो आप सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, एक सौ बीस प्लस एक सौ तीस x is equals to nine by thirteen. अब यहाँ पे x रखने की वजह यह है क्योंकि मैथ में one is always equals to one, कभी one is equals to two हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो एक सौ बीस बटा एक सौ तीस नौ बटा तेरह कभी हो ही नहीं सकता, ये फैक्ट है। तो मैंने बस x ऐसे लिख लिया ताकि मैथ के रूप में गलत ना हो। अब इसी को आप x की वैल्यू सॉल्व कर लेंगे ना तो आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो आपका हम यहाँ पे x की वैल्यू निकाल लेते हैं, यह जीरो से यह जीरो कट गया, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, x की वैल्यू हो जाएगी नौ बटा तेरह, और इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी तो इंटू तेरह बटे नौ, सॉरी तेरह बटे बारह, तो तेरह से तेरह गया, नौ और बारह तीन से कट जाएगा, थ्री थ्री जे नाइन और फोर थ्री जे ट्वेल्व, आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी चार बटे सॉरी तीन बटे चार, आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन बटे चार, यही है ना तीन बटे चार। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा तीन बटे चार, आंसर सी सही हो जाएगा। देखा, एक बार फिर से मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। हमारे अंश में बीस परसेंट और हर में तीस परसेंट बढ़ाया जा रहा है, न्यूमिनेटर में ट्वेंटी और डिनोमिनेटर में थर्टी परसेंट बढ़ाया जा रहा है, तो हमने थर्टी पर ट्वेंटी परसेंट ऊपर बढ़ा लिया, एक सौ बीस हो गया, सौ से हाँ सौ और नीचे एक सौ तीस हो गया, ठीक है। एक्स is equals to हमारा जो संख्या प्राप्त हुआ वो कितना हो गया नौ बटा तेरह। अब इसी एक्स को सॉल्व करेंगे, जीरो से जीरो गया, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करा देंगे तो क्रॉस में नौ बटे तेरह इंटू ये वाला तेरह बटे बारह, तेरह से तेरह गया, फिर थ्री से थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर जा ट्वेल्व, यानी कि तीन बटे चार। समझ में आ गया? ऐसे एक और क्वेश्चन देखते हैं, मुझे अच्छा लगा, मैंने कहा चलो आपके साथ शेयर करते हैं। यदि किसी भिन्न में अंश में बीस परसेंट वृद्धि और हर में दस परसेंट की कमी, यहाँ पे देखना कमी की बात करिए तो अंश में बीस परसेंट की वृद्धि करेंगे, जब हम न्यूमरेटर सॉरी न्यूमरेटर में हम बीस परसेंट बढ़ाएंगे तो हमें देखिए अंश में बीस परसेंट वृद्धि, यानी कि हमने ऊपर बीस परसेंट की वृद्धि कर दी और नीचे क्या किया दस परसेंट की कमी, तो सौ में से दस गया नब्बे, ठीक है। तो हमारी संख्या क्या प्राप्त हुई, हमारी संख्या सोलह बटा इक्कीस प्राप्त होती है, सोलह बटा इक्कीस। तो यही एक्स की वैल्यू, तो हमारी पुरानी संख्या क्या होगी, इसको सॉल्व कर लेते हैं। जीरो से जीरो गया, नौ से यहीं काट लेते हैं ना, तीन से थ्री थ्री जा नाइन, फोर थ्री जा ट्वेल्व। अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं, तो x is equals to हो जाएगा सोलह बटे इक्कीस इंटू तीन बटे चार, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, सात त्रिक इक्कीस, यानी कि चार बटे सात। आंसर क्या हो जाएगा, चार बटे सात। समझ में आ रहा है? मतलब ऐसे सर ने बताया, मुझे अच्छा लगा। कह रहा है कि अंश में बीस परसेंट की वृद्धि, तो हमने पहले ही कहा था ना कि सौ बाई सौ हम मान लेंगे, ठीक है। तो अंश में बीस परसेंट की वृद्धि मतलब हम इसको एक सौ बीस कर लेते हैं, एक सौ बीस, और हर में कितना बच्चों, हर में दस परसेंट की कमी, तो सौ में से दस गया नब्बे, एक्स is equal to जो प्राप्त संख्या है सोलह बटा इक्कीस, सोलह बटा इक्कीस, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे, एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। समझ में आया नहीं आया? एक और प्रश्न देखते हैं। एक और प्रश्न यहाँ पे लिखा गया कि किसी भिन्न के अंश में चालीस परसेंट की वृद्धि, अंश में चालीस परसेंट की वृद्धि करने पर हर को और हर को दुगुना करने पर, यानी कि आपका जो नो, जो न्यूमरेटर है उसमें आप चालीस परसेंट बढ़ा रहे हैं और डिनोमिनेटर को टू टाइम्स मल्टीपल कर दे रहे हैं। तो चलिए कर लेते हैं। तो आपने सौ को अगर चालीस बढ़ाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ चालीस, ठीक है। और डिनोमिनेटर को दोगुना कर देंगे तो दोगुना सौ का दोगुना दो सौ, एक्स लिख दिया, वैल्यू कितनी बन गई, तो पाँच बटे आठ प्राप्त हो गई, पाँच बटे आठ, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, जीरो से जीरो गया, टू से कट कर लेते हैं तो फोर्टीन है, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टेन जा ट्वेंटी, ठीक है। यानी कि x is equals to कितना हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आ, ये हो जाएगा fifty upon eight into seven, eight into seven. अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो फोर से कर लेते हैं, सॉरी यहाँ पे एट से कर लें या टू से कर लेते हैं, एक बार टू से कर लेते हैं बच्चों, टू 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 पच्चीस दूना पचास और ये होगा फोर, सात चौके अट्ठाईस, यानी कि पच्चीस बटे अट्ठाईस यही होगा ना। देखो पच्चीस बाई अट्ठाईस ये इसकी वैल्यू होगी। कितना आसान है, सही है ना। चलो ये वाला क्वेश्चन आप करके बताएं, ठीक है। इसको देखिए करना क्या है, किसी भिन्न के अंश में पंद्रह परसेंट की वृद्धि, यानी कि ऊपर कितना है पंद्रह परसेंट की वृद्धि करना है, और हर में आठ परसेंट की कमी, नीचे कितना है, आठ परसेंट की कमी करना है और नया भिन्न पंद्रह बटा सोलह प्राप्त होता है तो पुराना भिन्न कितना होगा, ठीक है। On increasing the numerator of the fraction by 15% and decreasing the demonetator, sorry, <laughs> denominator by 8%, the new fraction is 15 by 16, then what is the old fraction. समझ में आया ना, बस ऐसे ही कर लेना आपको। ये वाला करके बताएंगे। अच्छा, अब ये वाला मेथड आपको पहले से पता था, मुझे आज सीखने को मिला तो मुझे अच्छा लगा। आ, मैं नाम भी बताता हूँ, ये थे डॉक्टर सर ललित जी, ललित जी के द्वारा मुझे ये सीखने को मिला, तो मैंने कहा चलो आपके साथ शेयर करते हैं। तो ये वाला आपके लिए होमवर्क है, कमेंट में इसके आंसर बताइए और मेथड कैसा लगा ये भी बताइएगा। एक बार और प्रैक्टिस करते हैं कुछ प्रश्न को, वह दोबारा समझ जाएंगे, ठीक है। देखो कह रहा है कि अंश में बीस परसेंट की वृद्धि, तो हमने सबसे पहला क्या करना है, हमें सौ सौ ले लेना है, ठीक है। सौ सौ हमने ले लिया। अब हमें अंश में यानी कि न्यूमरेटर में क्या करना है, वृद्धि करना है, तो यहाँ पे जितना करना है जोड़ देंगे, अगर घटाना हो तो घटा देंगे। तो यहाँ कह रहा है बीस परसेंट जोड़ना है, तो सौ का बीस परसेंट बीस ही होता है एक्चुअली, तो हमने इसको एक सौ बीस कर दिया। यहाँ कह रहा है दस परसेंट की कमी, तो दस परसेंट की हमने कमी ऐसे यहाँ पे नाइन्टी कर लिया, यानी कि हमारी वैल्यू कितनी हो गई एक सौ बीस बटे नाइन्टी, ये हमारी वैल्यू हो गई। कह रहा है कि प्राप्त संख्या कितनी होती है, तो प्राप्त संख्या हमारी सोलह बटे इक्कीस। बस इसी को सॉल्व कर लेना और कुछ करना ही नहीं है। तो इसको सॉल्व कर लेंगे, जीरो से जीरो गया और अब थ्री से कर लीजिए, तो थ्री फोर या ट्वेल्व, थ्री थ्री या नाइन, यानी कि फोर बाई थ्री। अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं तो ये हो जाएगा, आ, ये हो, ये भी कट जाएगा, यहाँ पे सेवन हो जाएगा, हो जाएगा फोर, यानी कि टोटल हमारी फोर बाई सेवन आएगा। मतलब सॉल्व करना तो आपका बेसिक मैथ है। मेथड यही है कि जितना इंक्रीज़ करना हो हंड्रेड बाई हंड्रेड ले लीजिए, जितना परसेंट इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करना हो यहीं पे ऐड कर लीजिए, एक्स लिखिए और जो हमारी नई संख्या प्राप्त हुई है उसको लिखिए और एक्स की वैल्यू निकाल दीजिए, यहाँ से सॉल्व करके इजीली आपको निकल जाएगा, ठीक है। तो आपका होमवर्क रहा ये वाला पंद्रह नंबर वाला है, होमवर्क रहेगा। इस, इसमें आपको बताना है कि इसका आंसर कितना आएगा, ठीक है। ठीक है, बाय बाय, गुड नाइट। <laughs> कैसी लगी वीडियो कमेंट में बताएं। जय हिंद, जय भारत। अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए।